हेलो दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त संजीत सिंह Singh Ayurved में दोबारा आप सभी का स्वागत करता हूं। जैसे कि दोस्तों, आप सभी को पता है कि हमारे तमाम बीमारियां शुरू होती हैं हमारे पेट से। जब हमारा पेट तंदुरुस्त नहीं होता, उसकी सफाई अच्छे से नहीं होती, तब ये दिक्कतें हमें आती हैं। तो दोस्तों, इसी के मुतल्लक आज चलते मैं एक बिल्कुल सस्ता सा बेहतरीन बढ़िया नुस्खा आपके लिए लेके आया हूँ, जो हर एक बंदा घर पे बना सकता है। कोई ख़ास से महंगा भी नहीं है, मतलब अगर किसी को आप कहते हो बना के दे दे, ठीक है दोस्तों। पहली बात आप घर पे बना सकते हो, ठीक है। और ऐसे ही कई तमाम पेट के रोगों के लिए सिंह साहब जी ने भी पीछे पेट का डॉक्टर सबसे बेहतरीन नुस्खा दिया था और आग के फूल वाला दिया था पेट कम करने का, मोटापा, वो भी पेट की सफाई अच्छे से करता था। फिर मैंने हाजम दिया, उसका रिजल्ट ज़बरदस्त बेहतरीन मिला। तो ऐसे कुछ तमाम हमने आपको नुस्खे दिए जो पेट के मुतल्लक थे और जो ज़रूरी भी थे। तो दोस्तों, इसी के चलते हुए आज एक बहुत ही बढ़िया नुस्खा जो मैं अफारा के ऊपर लेके आया हूँ। जो दोस्त खाना खाते हैं उनको बहुत ज़्यादा अफारा हो जाता है, तो हर टाइम बिल्कुल उनको पेट भारी लगना, गैस चढ़नी, बदहजमी फील होनी, खाना ना पचना और सुबह शाम पेट अच्छे से साफ बिल्कुल ना होना और उनको कोई ना कोई दवाई खा कर अपना पेट साफ करना पड़े, आंत कमज़ोर, भूख ना लगना, इन सभी के मुतल्लक, इन सभी रोगों को दूर करने के लिए, मेरे को मजबूत बनाने के लिए आज एक बहुत ही ज़बरदस्त बेहतरीन एक छोटा सा नुस्खा जो कोई भी घर पे बना सकता है लेकर आया हूँ। पहले तो मैं एक बात रखना चाहूँगा कि जो पीछे पेट का डॉक्टर और हाजम है उस चीज़ों को ज़रूर बनाएं, बेशक चाहे लंबे चौड़े हैं पर उनको बनाएंगे तो बहुत बेहतरीन रिजल्ट पाओगे। और जो दोस्त मेरे हैं जो लीवर की दवाई खा रहे हैं या फिर सेक्स की दवाई खा रहे हैं, उनके लिए भी बहुत बेहतरीन है कि जब आपका पेट के रोग दूर होंगे, आंत मजबूत होगी, आपको कोई बीमारी लगेगी ही नहीं। कई दोस्तों के पेट खराब होने के कारण उनको नामर्दी आती है, ये चीज़ का ध्यान रखें। उनके शरीर में गर्मी बन जाती है, एलर्जियां हो जाती हैं, गैस चढ़ती रहती है, खींचपन, पसीना आना, क्रोधित रहना, ये चीज़ होती रहती है जब हमारा पेट सही नहीं होता। तो दोस्तों, इन सभी बीमारियों को दूर रखने के लिए आज एक बहुत ही बेहतरीन एक नुस्खा छोटा सा आपके आगे रख रहा हूँ, अफारा, जिसका नाम है। सबसे पहले दोस्तों आपने लेना है 30 ग्राम काला नमक। ये देखिए 30 ग्राम काला नमक आपने ले लेना है इस प्रकार दोस्तों, ये देखिए 30 ग्राम, 30 ग्राम ऐसे काला नमक आप ले लें।
और 20 ग्राम आप ले लें सौंठ, 20 ग्राम आप ले लें सौंठ। और दो ग्राम से तीन ग्राम के बीच में पालें अपनी हींग। ठीक है दोस्तों। और नशादर, ये देखिए बढ़िया वाला है सब पारदर्शी, ये देखिए, ये आपने नशादर लेना है बीस ग्राम। और काली मिर्च ये देखिए छह ग्राम। अगर आपको सफेद मिर्च मिल जाए वो आप दस ग्राम डालने चाहिए। ठीक है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों इन सभी को लेके कूट के पीस के छान के रख लें, अच्छे से छाने दोस्तों इनको। और उसके बाद आपने लेनी है सौ ग्राम मिश्री धागे वाली, सौ ग्राम मिश्री लेके ये मटेरियल जो आपने इकट्ठा किया बनाया उसके अंदर डाल लें और खरल कर लें एक बार, या उसको किसी ग्राइंडर में गेड़ा दे दें, मिक्स कर लें। सुबह शाम आधा आधा चम्मच ताजे पानी के साथ लें। गारंटी से दोस्तों, गारंटी से साठ दिन के अंदर अंदर आपकी आंत नई तरह की हो जाएगी, पेट के सारे रोग खत्म हो जाएंगे, लीवर भी मजबूत हो जाएगा, आंत मजबूत हो जाएगी, भूख लगेगी। ठीक है दोस्तों। और सुबह शाम पेट अच्छे से साफ होगा, कोई बदहजमी नहीं होगी, खाना अच्छे से पचेगा, कुछ भी खा सकते हो और गंदगी बाहर निकलती रहेगी, आंत मजबूत हो जाएगी, बहुत अच्छा फील करोगे। तो ये छोटा सा नुस्खा था आप सभी के लिए। और दोस्तों एक चीज और आपके लिए कि सेक्स बूस्टर हमने तैयार कर लिया है दोबारा, जिन जिन दोस्तों ने लेना हो वो मेरे से ले सकता है। और चार पैकेट मेरे पास, जो वीडियो थी मेरी बलवान गोलियां, उसके पैकेट पड़े हैं और मैं कम रेट पे सभी को दे रहा हूँ। और जो दोस्त लेना चाहता हो वो मेरे से कांटेक्ट करें। और कोबरा ऑयल भी हमारे हमारे पास अब तैयार हो चुका है, जिन्होंने लेना हो ले सकता है। बैंगन ऑयल भी दोबारा तैयार कर लिया है, जिन्होंने लेना हो ले सकता है।
और इस नुस्खे को दोस्तों बनाएँ, इसका फ़ायदा उठाएँ। बहुत ही ज़बरदस्त, बेहतरीन, लाजवाब ये पेट के तमाम रोगों को दूर करेगा। ठीक है दोस्तों, पेट में अफारा बनने नहीं देगा, गैस बनेगी नहीं। तो इस नुस्खे को दोस्तों मेरे तैयार करें। ये मैंने बस शॉर्टकट में बस जो सिंपल सादा था मैंने आपको तरीके से बताया, जो हम लोग भी खा रहे हैं और हमारे घर परिवार रिश्तेदार सभी खाते हैं, क्योंकि इसका रिजल्ट बेहतरीन है। तो आपको मैंने ये दे दिया कि कई दोस्तों ने कहा था बिल्कुल हल्का सस्ता सा नुस्खा दें आप मेरे को कि हम घर पे बना सके जल्दी से जल्दी। तो आज अपने दोस्तों की ही डिमांड पे मैंने ये नुस्खा आपके आगे रख दिया। तो दोस्तों इस नुस्खे को तैयार करें अच्छे से दिल लगा के और इसको सुबह शाम एक एक चम्मच पानी के साथ खाएं। ठीक है दोस्तों, और साठ दिन अगर लगातार कोई बंदा इसको खा लेता है उसका पेट तंदुरुस्त हो जाएगा, ज़बरदस्त हो जाएगा। वो कुछ भी खाए पिए उसको कोई दिक्कत नहीं आएगी, कोई तेजाब नहीं बनेगा, एसिडिटी नहीं बनेगी पेट में। तो दोस्तों इस नुस्खे को तैयार करें और इसका फ़ायदा उठाएं। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे दोस्तों।